बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज हम पढ़ने वाले हैं class 11 Hindi सब्जेक्ट है, किताब रहेगी आपकी अंतरा की और इसका काव्यखंड हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और इसमें आज हम देखेंगे Nagarjun वर्मा जी की जो कविता है badal ko ghirte dekha hai, इसकी जो महत्वपूर्ण question answer है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसे हम कवर अप करेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आपको सभी question answer बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए इस चैप्टर का, इस पोएम का, वो है कि badal ko ghirte dekha hai, ठीक है, badal ko ghirte dekha hai पंक्ति में, पंक्ति को बार बार कविता में दोहराए जाने से कविता में कौन सा या फिर क्या सौंदर्य जो है वो स्पष्ट होता है। तो देखिए भाई क्या होता है कि इस पंक्ति को कवि ने एक टेक, यानी कि जैसे कि होता है ना फिल्म की शुरुआत में और बीच बीच में इसको, ताकि जो लोग हैं उससे ये फिल्म जो है वो काफी अच्छी रहे, तो उसके लिए इसको उपयोग किया गया है। तो अतः इससे प्रत्येक अंतरा के बाद, यानी कि प्रत्येक एक स्टैंजा के बाद, यानी कि 4 से 5 लाइनों के बाद badal ko ghirte dekha hai, फिर से 4 से 5 लाइनों के बाद badal ko ghirte dekha hai, इस तरह से इसे यूज किया गया। इस तरह कविता जो है वो काफी प्रभावी बन जाती है और उसका मूल भाव स्पष्ट हो जाता है। इसके प्रयोग से काव्य सौंदर्य में एक अद्भुत ही वृद्धि हो जाती है, जो कि लोगों के देखने के लिए काफी अच्छा होता है, पढ़ने के लिए भी, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन समझ आ गया। सेकंड क्वेश्चन में पूछा गया बच्चों कि इस कविता में बादलों के सौंदर्य के अलावा और किन किन दृश्यों का सौंदर्य है। तो इसमें बादलों के अलावा देखिए इसकी तुलना की गई है किससे, हिमालय में विद्यमान झीलों पर हंसों के तैरने का दृश्य है इसमें, ठीक है। साथ ही साथ ओस की बूंदों पर गिरने का दृश्य है, मतलब कि ओस की जो बूंदें हैं कमलों पर, जो कमल के फूल हैं उन पर गिरने का दृश्य है। वसंत ऋतु के सुंदर एक जो सुबह होती है उसका चित्रण किया गया है। चकवा चकवी के सुबह मिलने का दृश्य बताया गया है, इससे संबंधित एक क्वेश्चन बनेगा आपका 2 मार्क्स का। कस्तूरी हिरण के भागने का दृश्य का चित्रण किया गया, इससे भी संबंधित 2 मार्क्स का क्वेश्चन बनेगा। किन्नर तथा किन्नरियों का जो दृश्य वर्णन है वो भी इसमें किया गया है। तो ये वर्णन जो है इसमें किया गया है। इसके अलावा बादल के अलावा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थर्ड क्वेश्चन है badal ko ghirte dekha hai कविता में महामेघ को झंझिल से गरज गरज भिड़ते देखा, यानी कि एक लाइन है महामेघ को झंझिल से गरज गरज भिड़ते देखा है, ऐसा क्यों कहा गया? तो ऐसे इसलिए कहा गया है पर्वतीय प्रदेशों में भयंकर ठंड के समय क्या होता है कि कैलाश के शिखर पर कवि ने बादलों के समूह को तूफान से लड़ते हुए देखा है। प्रायः पर्वतों में बादल समूह तेज हवाओं से टकरा जाते हैं, जिनके कारण आकाश में भयंकर गर्जना होने लगती है और उन्हें देखकर यह आभास होता है कि वे आपस में लड़ रहे हैं। इसी कारण से कवि ने क्या कहा है कि जो महामेघ है वो झंझानिल से गरज भिड़त दिख रहे हैं, ठीक है।
ये क्वेश्चन नंबर थर्ड हो जाएगा आपका कंप्लीट। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, इसमें बेसिकली देखिए बहुत सारे क्वेश्चन एक ही साथ आपके कंप्लीट होंगे। सबसे पहले देखिए क्वेश्चन क्या है कि प्रलय कलह से कवि का क्या तात्पर्य है, या फिर इसको जब पंक्ति में पूछेगा तो ऐसे पूछेगा, निशा काल के चित अभिशापित बेबस उस चकवा चकवी को बंद हुआ क्रंदन फिर उनमें उस महान सरोवर के तीरे शैवाल की हरी दरी पर प्रलय कलह छिड़ते देखा है, badal ko ghirte dekha hai. इस पंक्ति का क्या आशय है? दूसरी पंक्ति क्या है, कस्तूरी मृग के अपने पर ही चिढ़ने के क्या कारण थे। इसे अगर पंक्ति में पूछेगा तो ऐसे पूछेगा, अलग अलग नाभि से उठने वाले निच के निच के ही उन्मादक परिमल के पीछे दावित हो होकर तरुण तरुण कस्तूरी मृग को अपने पर चढ़ते देखा है, badal ko ghirte dekha. तो अब हम इनका जो आशय है उसे स्पष्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले तो जो आपकी फर्स्ट वाली लाइन है इसको हम समझते हैं। तो इसमें देखिए क्या कहा गया है, प्रणय कलह से कवि का क्या तात्पर्य है। तो देखिए प्रस्तुत पंक्ति में चकवा और चकवी के दर्द को दर्शाया गया है। यह कहा जाता है कि चकवा और चकवी को श्राप है कि वे रात को अलग हो जाएंगे। यहाँ पर उसी श्राप का उल्लेख किया गया है। अभिशापित चकवा चकवी जब रात को अलग हो जाते हैं, वे एक दूसरे के लिए पूरी रात रोते हैं कि हम रात में मिल नहीं सकते। सुबह होने पर उनका क्रंदन यानी उनका जो रोना है वो बंद हो जाता है। वे दोबारा से तालाब के किनारे व्याप्त हरी शैवालों पर जो प्रेमी प्रेमी की एक मीठी लड़ाई होती है वो लड़ने लगते हैं। लड़ाई कैसी होती है? देखिए प्रेम, जो दो प्रेमी होते हैं उनके बीच कभी लड़ाई नहीं होती है, बल्कि लड़ाई में भी उनका प्यार नजर आता है। मानो चकई जो है वो ये बोलती है चकवा से कि तू मुझे छोड़ के क्यों चला गया। यह पढ़ा जो प्रलय है वो, ये जो प्रलय कलह है यानी कि जो दुख है, दुख भरी लड़ाई जो है, ठीक है, लेकिन जिसके अंदर प्रेम है उससे देखकर कवि कहता है यह पढ़ा किला जो है वो कभी स्वयं उसने देखा है। ठीक है, तो ये आपका फर्स्ट यहाँ के यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। फोर्थ का सेकंड है, कस्तूरी मृग के अपने पर ही चिढ़ने के क्या कारण थे, या फिर इन पंक्तियों को समझें। तो देखिए यहाँ पे इसका आंसर ऐसे लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियों में कवि जो है वो कस्तूरी हिरण की परेशानी को दर्शा, दर्शाता है। कस्तूरी मृग की नाभि के अंदर कस्तूरी होती है, कस्तूरी जो कि खुशबू उठती है, और कस्तूरी मृग उस गंधक के पीछे जीवन भर भागता रहता है, लेकिन उसे इस सत्य का भान नहीं होता कि वह जो गंध है वो उसकी नाभि में व्याप्त कस्तूरी से आती है। जब वह ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है तो उसे अपने पर ही चिढ़ होने लगती है। वह अपनी असमर्थता के कारण स्वयं पर ही चिढ़ने लगता है। तो कस्तूरी मृग के स्वयं पर चिढ़ने के ये कारण थे कि वह पूरी जिंदगी भर उस खुशबू के पीछे भागता रहता है, लेकिन जबकि खुशबू उसके पीछे आती है और वो उसे ढूंढ नहीं पाता, उसके नाभि से आती है, इसलिए वह खुद पर ही चिढ़ने लगता है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपका कंप्लीट हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करते हैं। कहाँ गया, यहाँ ये रहा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, बादलों की वर्णन करते हुए जब कवि जब वो बादल का वर्णन करना होता है तो उसे कालिदास की याद क्यों आ जाती है? तो क्यों आती है? कालिदास एक ऐसे कवि हैं जिन्होंने अपनी रचना मेघदूत में बादल के दूत यानी संदेशवाहक के रूप में चित्रित किया, आ, किया था बादलों को। ठीक है, कालिदास के अनुसार एक यक्ष के यक, जो यक्ष था उसको धनपति कुबेर ने अपने यहाँ से निर्वासित कर दिया था। निर्वासित यक्ष मेघ को दूत बनाकर अपनी प्रेमिका के पास संदेश भेजा करता था। कवि ने बहुत प्रयास किया कि वे उन स्थानों को खोज निकाले जिनका उल्लेख कालिदास ने किया। वे उस स्थान को खोजने में असमर्थ रहे। अतः बादलों का वर्णन करते हुए कवि को कालिदास की याद जो है वो इसीलिए आती है। ठीक है, तो बादलों का वर्णन करते हुए कवि को कालिदास की याद क्यों आती है, समझ में आ गया। सबसे आखिरी प्रश्न देखते हैं बच्चों इसका, यह है कालिदास का जो मेघदूत है, ये जो कविता है उसका यहाँ पे संक्षिप्त में परिचय दीजिए। तो क्या कहा गया है इसमें, यह आपकी जो जीवन परिचय है उससे लिया गया है। मेघदूत संस्कृति से प्रसिद्ध कवि तथा नाटककार कालिदास के द्वारा रचित है। जैसा कि नाम से पता चलता है कि इसमें मेघ ने दूत का कार्य किया है। यह एक प्रेमी की कहानी है। इसमें धनपति कुबेर के द्वारा अपने एक यक्ष को एक वर्ष के लिए अपनी नगर अलकापुरी से निष्कासित कर दिया जाता है। यह दक्षिण दिशा में स्थित राम रामगिरी में बने आश्रम में रहने लगता है। कौन? जो यक्ष होता है जिसे धनपति कुबेर ने अपने यहाँ से निकाल दिया होता है। वह किसी भी प्रकार से आठ महीने वहां व्यतीत कर लेता है, लेकिन जब वर्षा ऋतु आती है तो वह अपनी पत्नी यक्षी के विरह में व्याकुल हो उठता है। ऐसे में वह अपनी पत्नी के पास अपना संदेश पहुंचाना चाहता है, तो वह मेघ से प्रार्थना करता है कि उसे विभिन्न स्थानों की जानकारी देता है जहां से गुजर कर वह निश्चित स्थान पर पहुंच जाता है और अब पत्नी के पास जो ये यक्ष जो होता है वो अपना मेघ को दूत बनाकर भेजता है और अपना संदेश पहुंचाता है। ठीक है, तो मेघदूत का वर्णन करते हुए ये सारी चीजें यहाँ पे बताई गई है। तो चलिए सभी क्वेश्चन दोबारा से देख लीजिए। ठीक है, पहला क्वेश्चन आपका ये है, सेकंड क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया हुआ है, देन थर्ड क्वेश्चन आपका ये यहाँ पे दिया हुआ है। फोर्थ क्वेश्चन में आपके देखिए चार क्वेश्चन है, चार मतलब दो क्वेश्चन है, दो दो को अलग अलग तरह से पूछा गया है। दोनों के आंसर देख सकते हैं, एक ही साथ आपको दिख रहे होंगे। ठीक है, देन क्वेश्चन नंबर फाइव ये है, फाइव और सिक्स यानी कि फाइव एंड लास्ट जो है वो थोड़ा थोड़ा सा एक दूसरे से मिलता हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से हमारी आज की वीडियो यहाँ पे बच्चों खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसे लगी। और चैनल पे पहली बार आ गए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस और भी आपको मिलने वाली है। ठीक है, तो चलिए बच्चों हम यहीं पे वीडियो का एंड करते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।